Good morning everyone myself Falguni Patel. आज का सब्जेक्ट है हिंदी। हिंदी में आज हम सीखने वाले हैं chapter number six Subramaniam Bharati. Subramanya Bharati. Okay तो यहाँ पे हमें क्या करना है? सुब्रमण्यम भारती का परिचय करना है। ओके तो हम ये पाठ पढ़ेंगे और समझेंगे। ओके तो सुलेखा नाम की जो लड़की है, वो कहती है, मुझे आज संगीत प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार मिला। सुलेखा नाम की जो लड़की है, उसको संगीत प्रतियोगिता यानी कि म्यूज़िक कंपटीशन में फ़र्स्ट प्राइज मिला। तो विजय लक्ष्मी ने उसको पूछा कि तुमने कौन सा गीत गाया? उसको फ़र्स्ट प्राइज मिला है तो कौन से गीत पे उसे ये फ़र्स्ट प्राइज मिला? तो सुलेखा ने कहा, मैंने भारती जी का गीत हम करेंगे। आज भारत देश का जयगान गाया था। उन्होंने भारती जी का गीत हम करेंगे आज भारत देश का जयगान, ये गीत गाया था। तो विजय लक्ष्मी कहती है, भारती जी कौन? तो सुलेखा ने कहा, सुब्रमण्य भारती जी। क्या नाम है उनका पूरा? सुब्रमण्य भारती। यहाँ पे आपको उसकी पिक्चर दिखाई दे रही है ना, सुब्रमण्य भारती। विजय लक्ष्मी अरे, उनके गीत को दिल से गाओ तो पुरस्कार मिलेगा ही मिलेगा। उन्होंने क्या कहा कि हाँ, अगर उनके गीत को हम दिल से गाए तो पुरस्कार यानी कि इनाम हमें मिलेगा ही मिलेगा। तो सुलेखा ने कहा हाँ हाँ बिल्कुल, ज़रूर मिलेगा विजय लक्ष्मी मैंने भी पिछले वर्ष स्पीक मेके में उनके द्वारा लिखा देशभक्ति गीत सुनाया था। तो विजय लक्ष्मी ने क्या कहा कि उन्होंने भी पिछले साल उनके स्पीक मैके के जो कुछ फ़ंक्शन होगा, उसमें उन्होंने उनके द्वारा लिखा देशभक्ति गीत गाया था। तो सुलेखा ने कहा, एक सच्चा राष्ट्र कवि ही ऐसे गीत बना सकता है। मतलब कि जो अपने राष्ट्र से बहुत प्रेम करता हो, वही ऐसे राष्ट्र कवि ही ऐसे गीत बना सकता है। विजयलक्ष्मी भारती जी में देश सेवा और साहित्य सेवा की लगन थी। विजयलक्ष्मी ने क्या कहा कि भारती जी जो थे उनमें अपने देश के लिए सेवा करने की और साहित्य सेवा करने की बहुत ज्यादा लगन थी। वो मन से उन देश के लिए, साहित्य के लिए कुछ करना चाहते थे। तो सुलेखा ने कहा, हाँ, देशवासियों पर होने वाले अंग्रेजों के अत्याचारों को देखकर उनका खून खौल उठा। उन्होंने बड़ी ओजस्वी कविताएं लिखी। आप सबको तो पता है कि हमारे देश पे पहले किसका शासन था? अंग्रेजों का। तो अंग्रेजों जो हमारे देशवासियों के ऊपर अत्याचार कर रहे थे, वो देखकर वो बहुत क्रोधित हो गए। उनके अंदर का जो राष्ट्र प्रेम है वो जाग गया और उन्होंने बहुत ही ज्यादा ओजस्वी तेजस्वी कविताएं लिखी। विजयलक्ष्मी अपने देशवासियों को पराधीनता की बेड़ियां तोड़कर आजाद होने की प्रेरणा दी। उन्होंने ऐसी कविताएं लिखी कि जिससे हमारे देशवासियों को पराधीनता यानी कि हार हार की जो बेड़ियां अपने हाथ में बांधी थी वो तोड़कर उन्हों उनको अपने देश को आजाद होने की प्रेरणा मिली। तो उन्होंने कहा, सच में भारती जी बहुत प्रतिभाशाली थे। विजयलक्ष्मी, तुम्हें पता है उन्होंने उन्हें 11 साल की उम्र में भारती की उपाधि मिली थी। तो विजयलक्ष्मी क्या कहती है कि तुम्हें पता है कि उन्हें सिर्फ और सिर्फ वो 11 साल की थी, उतनी ही उम्र में उनको भारती की उपाधि मिली थी। मतलब कि उनका सच्चा नाम भारती नहीं है, उनको ये भारती नाम की उपाधि यानी कि टाइटल मिला था। सुलेखा, क्या कहती हो? मतलब क्या ये सच है? भा, भारती की उपाधि टाइटल यानी कि किसी आ, को हम एक अलग नाम से जाने, जैसे कि गांधी जी, आप जानते हो उनको हम राष्ट्रपिता के नाम से और बापू के नाम से जानते हैं। वैसे ही विजयलक्ष्मी ऐसे जो सुब्रमण्य है, उनको भारती की ये उपाधि मिली थी। हाँ सच, वे कविता तो साठ साल की आयु से ही लिखने लगे थे। ग्यारह साल के होते होते एट्यपुर के राजा ने इनकी प्रशंसा सुनी। इन्हें दरबार में बुलाया और बाल कवि सुबैया को भारती की उपाधि से विभूषित किया। विजया लक्ष्मी ने क्या कहा? हाँ सच, वो कविता तो साठ साल की उम्र से ही लिखने लगे थे। ग्यारह साल के हुए तब तक तो एट्यपुर के जो राजा थे, उनके पास उनकी कविता की प्रशंसा प्रशंसा पहुँच गई और इन्हें दरबार में बुलाया और उनका नाम क्या था? बाल कवि सुबैया। और सुबैया को भारती की उपाधि कब मिली थी? ग्यारह साल की उम्र में। सुलेखा, बाल कवि सु, कवि सुबैया? सु बाल कवि सुबैया? तो विजयलक्ष्मी सुब्रमण्यम को बचपन में प्यार से सुबैया पुकारते। विजयलक्ष्मी कहती है, सुब्रमण्यम को बचपन में प्यार से सुबैया पुकारते थे। तो सुलेखा, धन्य हुई भारत माँ ऐसे प्रतिभाव पुत्र को पाकर। ओके तो जो सुब्रमण्यम भारती हैं, वो थे हमारे देश के राष्ट्र कवि जिसको हमारे देश से बहुत ज़्यादा लगाव था, प्रेम था और इसी वजह से उन्होंने बहुत ही अच्छी देशभक्ति की कविताएँ लिखी थी। तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर फिनिश होता है। Okay, bye, thank you.